नमस्कार दोस्तों आज हम मुस्लिम लोग को एक्स्पेनेशन देखेंगे आसन सब्दों में और इस वीडियो में मैं फुल मुस्लिम लोग को कवर करूंगा जो भी इसमें एक्जाम पॉंट आफ व्यू से टॉपिक इंपोर्टेंट है वो सारी कवर किये जाएंगे चाहें व वो इस मुस्लिम तो जो इस कल्मा में विश्वास करता है ला एला एला मुहम्मद रसूल अल्ला यानि अल्ला क्या एक है और मुहम्मद साब क्या है उसके पेगंबर है जो इसमें विश्वास करता है वो क्या है एक मुसल्मान है जरूरी नहीं है कि वो रिलीजन से ही मुसल तो सबसे पहले दिखते हैं कि इसकी जो कंडिशन थी, वो मुहम्मद सहब के जनम से पहले क्या थी, तो क्याता है इसका कोई भी विकास नहीं हुआ था जनम से पहले, ये जनम से पहले नहीं थी, अरब देशों में क्या सिस्टम था, कि वहां क्या थी अरब देशों में कबील पर था थी क्या थी कबीला पर था कबीला में क्याते हैं वो युद्ध करते रहते थे और कबीले का क्या होता था एक मुखिया होता था और यह क्या करते थे व्यापार करते थे व्यापार की प्रपड़ती थी और यहां अरब देश में किसका सासन था तो साम में वंसजों का य हुँ यहाँ जो मेल थे वो दगदस विवहा कर लेते थे इस वयाओं को क्या सबमाइब आदा थाओं को खरीद करोक्त की वस्तू महलाओं को महलाओं की अत्यया भी क्या थी एक आम ला है थी और प्रतीक Speech the æी खराब थी और जो धारिविक भावना थोड़ी बहुत थी भी तो क्या थी बहुत कम थी और उसे जो व्यक्त करते थे उसे मूर्ति पूजा से व्यक्त करते थे आफ्टर देखते हैं कि मुहमद साब के बाद मुसलिम लोग में क्या चेंजिस हुए तो सबसे पहले देखते हैं मुहमद साब का जो जर्म है वो मक्का में हुआ था कब 570 AD में मुद साब के जो दादा थे उनका नाम क्या था उनका नाम था मुतालब और मुतालिब जो दादा थे इनके क्या थे दस पुत्र थे और जो दस पुत्रों में से एक पुत्र थे इनके अब्दुल्ला जो क्या थे मुहम्मद साब के पिता थे और मुहम्मद साब की पिता की मृत्यू इनके जर्म से पूर हो गई थे इनकी जो माता थी इनका नाम क्या था अमीना था और बालकाल में ही इनकी माता की भी मरत्यू हो गई थी After that इनके दादा ने इनका पालन पोसन किया और उनकी भी मरत्यू इनके दो साल की यह थे जब इनके दादा की मरत्यू हो गई इनके चाचा अभुतालिम ने इनका लालन पालन किया इन्हें 25 साल की उम्र में हीरा नाम की गुफा में क्या था जिब्राइल जो दूद थे भगवान के उनके द्वारा इन्हें देविय संदेश की प्राप्ती हुए किसकी देविय संदेश की जब इन देविय संदेश की प्राप्त हो तो प्राप्त होने के बाद देविय संदेश प्राप्त होने के बाद मक्का सहर में मुहम्मद साब ने क्या किया किया कि अपने जो संदेश थे उन्हें लोगों को देना शुरू किया तो मुहम्मद साहब के संदेशों को मक्का सहर के लोगों नहीं माना after that क्या है कि मुहम्मद साहब ने मदीना की और पलायन किया और जब मदीना की और पलायन किया तो इस पलायन करने को ही क्या है हिज्र कहते हैं और इसी से हिज्री सम्मत सुरू हुआ और मुहम्मद साब ने यहां कहां मदीना में आके संदेश फैला है अपने जो भी देविय संदेश थे और मदीना के लोगों ने मुहम्मद साब की सिच्छा को माना After that मदीना से ही मुसलिम धर्म का फैलना शुरू हुआ अंतिम समय पे मुहम्मद साब राजगदी पर भी बैठे और 670 में इनकी मृत्यू हो गई अब इनकी मृत्यू के बाद में मुसलिम समाजवत दो संप्रदायों में बठ गया एक सिया और एक सुन्नी जो मुहम्मद साब की बेटी थी फातिमा और इनके दामा जो थे अली तो इनकी जो बेटी पहत्मा थी हो खलीपा के पत्को क्या है वनसानवत बरना चाहती थी तो जो वंसानवत भरना चाहते थे इस पत्कों कहला है सिया तो इनके पहले जो खलीपा थे वो थे अली जो फ़र्ष्ट खलीपा बने जो दामाद थे प्रॉफिट महुंबत के उनके बाद उनके जो दो बेटे थे हसन और हुसेन यह दूसरे और तीसरे क्या बने खलीपा बने आफ्टर देट हसन और हुसेन की अमूदिया वंस के द्वारा क्या है कर्बला के मैदान में हत्या कर दे गई और उसकी के बाद से क्या है ताजिय अईनि की आद में मनाए जाते हैं अब एक मुहमबत साब की विद्वा भी थी नेका नाम क्या था आसिया भी बीबी यह नहीं चाहती थी क्या खलीपा का पड आदार बहरा जाना चाहिए तो इनके जो पिताते अबूबकर वो क्या है निर्वाचन के आधर पर पहले खलीपा वने और जो निर्वाचन के आधर पर चाहते थे खलीपा का पड़ भरा जाए वो क्या कहलाए सुन्नी कहलाए आफटर देट हम इसके बाद देखते हैं सुन्नियों में दूसरे जो खलीपा हुए वो उम्र हुए और तीसरे खलीपा उस्मान हुए सिय और सुन्य और दोनों के बीच में difference देख तो सबसे पहले difference है हमारा uponग खलीफा के अधरपर, खलीफा क्या यह सुन्य यह में निर्वाचन के आधरप अधरपर एलेक्ट किया जाता था किसकी अधरपर क्या अधरपर को निर्वाचन के है इसकी मानिता नहीं है और जो शाची चाहिये होते हैं हो इसमें विवहा के टाइपर दू तो कि ये हैं तो भी विआव बैलेड माना जाएगा कि अगजिया हैं मुटता विवाब को वालड मानते और साच्छीों की अवश्रकता इधर नहीं होती है vistião कि सुन्नी में बहुत लंबे लिष्ट होती हैं और ये क्या है किस से थे होते हैंape prawod गार्जन उते हैं पित्र से और यहां सिया में केवल दो ही गार्जन होते हैं एक पिता और दूसरे पितामा अन्य व्यक्ति क्या है फजूली व्यक्ति कहलाते हैं यह खिल्वत उल्सही को मानते हैं खिल्वत उल्सही मतलब एक आंत में हैं तो यह खुदी यह कर लेते हैं एज आफट दैट यह खिलत सिया वाले खिलत अलत तक सही नहीं मानते हैं इनमें गर्ब धर्ण पर्यक्त का समय बड़ीहाय बंबом माहशन का दीडा दिया गया है और सिया में 10 माहन का दिया गया है आफ्टर देट हम देखते हैं,ής जो हमारा है महर,महर के आधर पर हम देखते हैं महर के आधर पर निउनतम 10 त।ंडख्यु strange डिरहम है,किसमें, मंपसमें, ahora सिया में प्या है, क्या है 500 और सिया में V दिर्हम क्या होता है दिर्हम एक चांदी का सिक्का होता है जिसका के वजन 2.97 ग्राम के लगवल होता है इसमें आदी सुन्नियों में आदी जो महर होती है वो मुवजल यानि जो तुरंत दे होती है और आदी मुवजल यानि जो बाद में दी जाती है कि ये सिया में खॉन्तिक्त में ये नहीं लिखा के महर कौशी होगी तो ये सारी की सारी मौजल महर मानी जाए गी यदि विवा हो गया है और विवा होने के बाद में यह है कि जो महर थी वो महर दी नहीं गई है और रिलेशन भी स्टैबलिस नहीं हुए है और डायवोर्स हो जाता है तो भी इस कंडिशन में भी महर देनी होगी लेकिन सिया में ऐसा नहीं है इस कंडिशन में महर देने की आवशक्ता नहीं होगी अब डायवोर्स की बिसिस पर जो डाइवोर्स है केवल और केवल रूटेट ही होना चाहिए और इसके लिए विटनेस की रिक्वाइरमन्ट भी होस्ती है ये सिर्फ तलाक और सुन्नत को मानते हैं और सुन्नी तलाक और सुन्नत और तलाक और बिद्दत यानि तहरे तलाक को मानता प्रदान करते हैं sources of law जो मानते हैं वो ये सुन्नी 5 sources मानते हैं पहला कुरान, दूसरा सुन्नत और अहदीस, तीसरा इज्मा, चौथा कयास, और पांच मा कस्टम कुरान, सुन्नत और अहदीस, अध्या कुल्सके पाड तर्ग और ये सिया मुशा के सिद्धान्त को मानते हैं, यानि मुशा के सिद्धान्त के अंदर क्या है कि अभवाजित जो हिस्सा है उसका दान मानने नहीं होता है, वो क्या होता है, इर्रेगुलर होता है, वर्ड नहीं होता है, लेकिन क्या होता है, इर्रेगुलर होता है, आजीवन सहें महते हैं कभजै का परदान क्या यह ज्याय द्वार्बा सकता है लेकिन जो पजैसन दे दिया है ट्रंसवर कर दिया है उसका रिवfikे संन डिकरी के बी करवाया जा सकता वे व्गवक्व जो transfer कर देया है वक्फ जो है अपने और परिवार के लाव जो है उसके लिए भी कर सकते हैं यानि वक्फ अल-उलाद इसको मानता देते हैं सुन्नी में और वक्फ अल-उलाद को सिया वाले मानता नहीं देते हैं वक्फ इसमें गोश्ला मातर से पूर्ण हो जाता है सुन्नी में सिया में जब तक कभजा नहीं दिया जाएगा तब तक नहीं होगा मानने उत्रादिकारियों के पच्च में वसीयत क्या है नहीं कर सकते हैं यद करनी है वसीयत तो क्या है सबी से अनुमती लेनी होती है किस में सिया में और यहां क्या है कि एक वटा तीन जो प्रोपर्टी है उसकी वसीयत यद करना चाहें तो इसके लिए उत्तराधिकारी जो है अन्ने उनकी अनुमती की कोई आवश्यक्ता नहीं होती है यदे सुननी में गर्फ में जो बच्चा है उसके नाम कोई वसीयत करनी है तो उसके लिए छे महीने के बाद वसीयत की डेड़ से उसके जन्म का होना आवश्यक्ता है और इसमें जो इसने वसीयत की है यद उसकी डैथ हो जाती है तो उसके डैथ के बाद में दस महीने के अब मात्रत तुलाब की बेसिस पर देखते हैं, यद कोई भी व्यवायता जो है वो पर पृस्तिक सी बच्चे को जनम देती है, तो माता संदच्छक माने जाएगी किसमें सुन्नी के एकॉर्डिंग, और इसमें ना फादर ना मदर कोई भी संदच्छक नहीं माने जाएगे क इसमें सिया के अकॉर्डिंग, गारचियनसिप, यारी हिजरत का जो सिद्धानत है, उसमें सात वर्स तक के लड़की को, और वाइकस्ता जब तक लड़की प्राप्त नहीं कर सकती है, तब तक क्या है माता की कश्टडी में रहेगी, ये सुन्नी में है, आफ्टर देट सिय नहीं सिंपन दौन पर č और फेको बेpास्ट नहीं पार उनु कर्तना से क geschा हुआ है, अफ्टर छापोडों, ये सुन्नी में डिया हुआ है जब के सिया में केवल और केवल सफी ए सरीक यानि कि केवल दो हैं तो ही जोईंट तो ही बाद में उसे खरी सकते हैं अनिथा नहीं अफ्टर दैट उत्त्राधिकारी जो है, तो उत्त्राधिकारी इसमें तीन माने गए, सबसे पछे हैं को पहले हिस्तेदार, इस्तेदार को से सांग में बटेगी। ह entry हिसा वाले जेश्ट पुत्र कि हमानने के लिए हिए इसमें प्रॉपर्टी लेने के लिएdeal इसुनी में किसी ने हत्या करती है किसी वत्ति के लिए इन्टेन्शन से की हो या without intention की हो तो उसे क्या है property से बेदिखल कर दे जाएगा उसे कोई भी property नहीं मिलेगी ये इस ने intention से की है सिया में तो उसे नहीं मिलेगी intention से की है और without intention हक्तिया कर दिया तो उसे property मिल जLaughs after that important topic डिखते हैं इसके बहुत ज़्यादा चांस है पिपर में आने के Sources of Muslim Law तो Sources of Muslim Law में दो तरह के Sources है एक है हमारा Primary Source After that है हमारा Secondary Source तो Primary Source में सबसे पहले है Quran, फिर सुन्नत and अहदिस फिर इज्मा, कयास After that, कश्टम तो सबसे पहले Quran में देखते हैं Quran में क्या है मुहमबस साब के द्वारा जो देवी संदेशों ने मिले थे उन देवी संदेशों को कोडिफाई किया गया किसके द्वारा? अबू बकर के द्वारा इन्हें जो देवी संदेश मिले थे वो जिवरायल दूत के द्वारा मुंबस साब को मिले थे और ये जो कहां मिले थे हीरा नाम की जो गफा थी उस हीरा नाम की गफा में मिले थे इसमें कुरान में 6666 आयते हैं जिसमें से 200 जो आयते हैं वो लॉसे रिलेटेड हैं 30 इसमें चैप्टर हैं और उन 200 जो आयते हैं उनमें से 80 आयते क्या हैं फैमिली से रिलेटेड हैं 80 आयते हैं after that हम देखते हैं सुन्नत और अहदीश तो सुन्नत और अहदीश में पहले डिफरेंस देखते हैं तो अहदीश चो होती है वो केवल वो एक ऐसी परंपरा विसेश परंपरा या घटना होती है जिसका जो उधारण है वो या तो कहानी के रूप में दिया गया है या फिर कथा के रूप में दे दिया गया है अब इस चो कहानी और कथा से कोई जो लौ निकल के आया कोई क्या निकल के आया है लौ निकल के आया है तो उस लौ को क्या कहते हैं हम सुन्नत कहते हैं तो यह सुनत तीन पार्ट्स में डवाइड है, एक सुनत उलफैल, सुनत उलकॉल और सुनत उलतक्रीर, यानि सुनत उलकॉल यानि मुहम्मद साहब ने जैसा अपनी जिंदिगे में आच्रंट किया, और वैसा ही दूसरे करते हैं, तो और वैसा ही आचरंट करना चाहिए, उसे सुन्नत उल फैल कहते हैं, सुन्नत उल कॉल, यानि जो कुछ मुहम्मद साब ने संदेश दिये, जो कुछ कहा उसे क्या है, सुन्नत उल कॉल कहते हैं, सुन्नत उल तक्रीर, यानि न कुछ कहा, न iki एधिस केवल मौन रहकर जिनकी कयादी कयवल सहमती वेयत की इनका र्चेलियों की उनसे क्या कहते हैं सुन्नत अल्- तक्रीर कहते हैं अफ्टर देट अधिस दिखते हैं और तीन पार्ट में डिवायड है पहला अहदीसे मुत्वरा अहदीसे मसूवरा अहदीस ये वाहिद तो अहदीसे मुत्वरा में क्या है एक ऐसी परंपरा जिसके बारे मैं सभी को पता है और वो सार्व देने का और प्रमाणिक्ता की द्रश्टी से भी क्या है वो है यह फ्रमानिक्ता की द्रश्टी से भी तो इसे क्या कहते है अहदीस मुत्वरा का मतलब है कि अधिकांस लोगों को इसका घ्यान तो है लेकिन उसे फालो नहीं करते है यानि सबील लोगों को नहीं है इसका सार्बजनिक बहुत से नहीं किया है कि यह खेंड लिवा झाट्ट पा ज्यक्ट में कोई केसरा कि जो कुरान से उननत और आपडीस से इन दोनों से जो केस है उसका जो इसू है वो इन दोनों में क्या है बताया नहीं गया है तो अनुचलन करके कोट क्या है राय लेगा अब यह राय किसकी लेगा कोट सबसे पहले किसकी लेगा पैगंबर के साथियों का एजमा लिया जाएगा तो पैगंबर के साथियों का ज अजन्ता का एजमा जब लिया जाएगा, आफ्टर गैड जन्ता का जो जब भूना चाहिए और उसे जन्ता को स्विसया के बारे में जानकारी हो ने जो नेड़े ए ये बहुमत के आधार पर लिया जाएगा, आफ्टर देट इन कयास का मतलब है जब इन दोनों में पहले और दूसरे में कुछ चीज़े नहीं है तो क्या है कोट क्या करेगा कुछ रीजनेवल अपने लॉजिक लगाएगा और ये लॉजिक फर्स्ट और सेकंड के बेसिस पर ही लगाएगा यानि कुरान और सुन्नत और अधीस के बेसिस पर लगाएगा और उसके बाद उस मैटर में क्या है वो अपना देगा कश्टम्स यानि रीतिरवाज कुछ रीतिरवाज इस कुरान में तो थे लेकिन इस कुरान में क्या कोडिफाई नहीं हो पाए और ये नियमित थे और इनका जो दर्जा होता है रीतिर आधिवल ही और ये क्या नहीं होने चाहिए ये कुरान, शुनत और अहदीश के एडवर्स नहीं होने चाहिए ये जो ख़्टम है उसके बाद हम देखते हैं सेकुंडरी सोर्सेस прикुंडरी में क्या है पर इस अब से पहले जो नहीं दिये जाते हैं वहँ इकूटी जश्टि तो वो इसके बेसिस पर नेर्ड़ा देते थे उसके बाद लेजिसलेशन यानि लेजिसलेशन के द्वारा जो भी बनाए गए हैं लौ उसके अकोर्डिंग नेर्ड़ा दिये जाएंगे मुस्लिम लौ क्या है एक पर्सनल लौ है आफ्टर देट जो प्रसीडेंट और जूडिसल डिसीजन है जो पूर्ण जो नेर्ड़ा लिए गए हैं उसके एकोर्डिंग दिये जाएंगे नेर्ड़ा आफ्टर देट हम यह नेस्ट टॉपिक दिखते हैं जो बहुत ही इंपोट प्रपोजल एंड एक्सेप्टेंस में क्या होना चाहिए प्रपोजल कैसे होनी चाहिए हमारी सबसे पहले प्रपोजल में पच्छकार जो है पार्टी जो होनी चाहिए पच्छकार हों की अब यह पच्छकार कौन होने चाहिए जो पार्टी है वह मुसलिम होने चाहिए और दो होने चाहिए और एक समय और एक ही जगह में होने चाहिए वह पक्षकार यानि कि जो उनकी ताइम और एक ही प्लेस पर होनी चाहिए एक बैठक यानि कि एक क्या उनकी सिटिंग होनी चाहिए और इस सिटिंग में क्या है कि जो प्रपोजल दिया गया है प्रपोजल देने क साथ ही एट प्रेजर्ट उसकी नहीं दिजाएंorg ऐसी सवतंत्र ओनी चाहिए और सेश्वतंत्र होतिन यह रटों सदॉद कर इसका सबають जैसे यह ऌर धंका नहीं होनी चाहिए आफटर देट जो विटनेस हैं उनकी उपस्तिती होनी चाहिए यह सुननी कहते हैं कि दो विटनेस होने चाहिए और यह जो विटनेस होने चाहिए और यह जो विटनेस होने चाहिए और यह मेजर होने चाहिए sound mind होने चाहिए और muslim होने चाहिए after that देखते हैं capacity for marriage यानि capacity क्या है marriage की क्या होने चाहिए? yx को होने चाहिए जो marriage कर रहा है इसमें Indian majority 1875 लागू नहीं होता है सुन्नी कहते हैं कि male और female है इनकी majority की age कितनी होगी? 15 साल होगी और Sia कहते है male की 15 साल होगी और female की age of poverty होगी after that जो age है ये 15 साल ये muslim लौमक तीन के लिए है एक विवा के लिए डैवर्स के लिए महर इन तीनों के लिए age 15 साल है इन तीनों के लिए after that क्या होना चाहिए capacity के लिए वो स्वस्त चित्र यानि sound mind होना चाहिए unsound mind नहीं होना चाहिए unsound mind है तो marriage क्या होगी वो irregular होगी न के world marriage होगी तीन तरह की age दी होई है 0 से 7 को हम सगीरी कहते है 7 से 15 सरीरी 15 से जो उपर है उसे बुलू कहते है इसी में option of poverty लिया जाता है 15 से 18 के बीच में after that हम देखते है absence of legal impedive master यानि कि विदिक निसेदों की अनुपस्थती prohibitions यानि इसमें आगे तीन पार्ट्स में ये डिबाइड है absolute prohibition यानि पूर निसेद पूर निसेद में क्या है जो marriage होगी वो void marriage मानी जाएगी और void marriage जो मानी जाएगी ये void marriage जो है किस-किस के बीच में void marriage होगी है ये सबसे पहले blood relations में यानि एक के अपर generations के यासे माता दादी और बाई बहन after that एक के lower generations में भी नहीं होगी है बूआ और मौसी से भी वो नहीं कर सकता है marriage after that जो विवास अमदी यानि कि उसकी जो पत्नी है उसकी पत्नी की उपरी पीडी से और निम्न पीडी से वो क्या है साधी नहीं कर सकता है और अपनी पूरवजों की पत्नी से वो साधी नहीं कर सकता है इसका एक अपबाद है कि वो अपनी पत्नी की जो बहन की दात्तरी माता से, दात्तरी बहन की माता से, दात्तरी पुत्र की बहन से, दात्तरी भाई की बहन से, इनसे वो साधी कर सकता है. After that देखते हैं, relative prohibitions, यानि सापेच निसेदी ये वाले जो निसेद हैं, इसमें marriage void नहीं होगी, marriage irregular होगी. ये relation हमारे कौन से हैं? अवयद सेयोग. अवयद सेयोग का मतलब है, यासे एक ए है, ये ए, एक ही टाइम में, बी और सी दू बहन है, इन दोनों बहनों से एक ही टाइम में क्या है, वो साधी नहीं कर सकता है. आफ्टर देट बह विवाय, यानि कि मुसलिम मेल उस मेल को चार विवाय कर सकता है, पांच में बहाय करेगा, तो पहले उसे 4 मैं से एक को डाइम देना होगा. साज़शिकी क्या होनी चाहिए अनुपस्तिति मेद करता है तो ऐसा भीभा क्या आएगा रिलेटे प्रॉहिबिशंस में आए का है ढर्म की बिन्नित अब डिफरेंस नहीं होना चाहिए जो सुन्नी जो मानते हैं सुन्नी में जो मेल है, सुन्नी का मेल क्या है, वो जो फीमेल से करेगा, वो फीमेल, मुसलिम फीमेल से तो वो कर सकता है, किताबिया से भी कर सकता है, लेकिन मूर्ति पूजक और अगनी पूजक से नहीं कर सकता है, और जो सुन्नी की फीमेल है, वो केवल और केवल मुसलिम मेल से ही कर सकत इद्दत के दोरान औहक्या है कि इद्दत जो क्या थाइम पिरेड ओता है इसके दोरान वुदा नहीं कर सकता तलाक और जो ऑबाई विवा नहीं कर सकता जैसे A ने B को तलाग दिया उस time period में वो विवाह नहीं कर सकता है कौन female विवाह नहीं कर सकती है इस time period में और इस time period में क्या नहीं होना चाहिए अन्य पर उसके साथ मैं cohibition नहीं होना चाहिए अब next देखते हैं हम miscellaneous prohibitions अन्य निस्यत क्या है समांता का नयम याणि कि कफा कि कहते हैं या जो marriage होनी चाहिए वो से cyn navy लोगों के पीच में होनी चाहिए नेश देखते हैं क क्या गर्वति से विवाह नहीं करना चाहिए हज यात्रम है यानि हज यात्रम है यानि पहनावा धार्ण कर लिया है इस पहनावा धार्ण करने को क्या कहते है है हम एहराम यानि एहराम धार्ण कर लिया है उसके बाद साधी नहीं करनी चाहिए यह साधी की हुई है तो क्या है कि सिया वाले तो इस साधी को क्या एवायड मानते हैं और सुन्नी वाले इस साधी को वैलेड मानते हैं पर कोई है तो ऐसे ब्यवा नहीं करना चाहिए यह जो है मिसलेनियस वाले कर भी लेते हैं तो यह ब्यवा क्या होंगे इर्रेगुलर मेरेश में आएंगे अपना अपना नेक्स टॉपित यह हमारा इदत इदत क्या होती है इदत नहीं है यानि अर्थ यह जो बच्चे का फादर है वो बच्चे का फादर होंगे क्यों है यह डिसायड कर लिया जाये इसके लिए यह इद्दत की अबदी है, after that, जो इद्दत है, इसका जो पीरिड है, उसके according, पती की जो मृत्ति उसे जो विभा विचिया ने डाइवोर्स है, डाइवोर्स की कंडिशन में इद्दत को तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है, जो क्या है, ओन डेट ओफ हस्पेंड है, और जो डाइवोर्स से है, उसे भी फर्दर ये डिवाइड किया गया, तो सबसे पहले दिखते हैं, पती की जो मृत्ति हो जाती है, उस टैम में इद्दत तीन टैप की है, पहली इद्दत चार माह दस दिन की रखनी होगी, नॉर्मलियत पती की मृत्ति हो जाती है, तो इद्धत की अब दी तीन माह होगी यद यदे डायवोर्स हुआ है उसके थ्भू क्या इद्धत रखनी है तो क्या है 78 दीन तक इद्धत रखनी होगी इसके बाद डायवोर्स के बाद यद जो relations है, relations established नहीं हुए हैं और तलाक हो गया है तो इसमें इद्दत की कोई आवश्यक्ता नहीं होती है लेकिन इसमें जो marriage है वो क्या irregular होनी चाहिए यद marriage irregular है तो death की condition में और divorce की condition में दोनों की condition में जो इद्दत का time period है वो 3 months का होगा after that देखते हैं हम इद्दत के time period में क्या riots होते हैं और क्या duties होती है क्या riot है इद्दत के time period में क्या duty है तो क्या है दूसरे विवाह नहीं कर सकती क्यों female नहीं कर सकती क्या है कि बहरंबोर्स की मांग कर सकती है इद्यत के पीरिड में बहरंबोर्स तो महर होती उसे प्राप्त करने की अधिकानडी मन जाती है यह मुआजल महर में इसे में मुआज्जल महर मे फ़िसकी मृति हो जाएगी जो दूसरा है वह उसका क्या हो जाएगा उत्त्राधिकारी हो जाएगा और यह जो तलाक है यह तलाक जिस देट से हुआ है या फिर जिस डेट से टैथ हुई है उसी डेट से इद्दत का टाइम पीरियड माना जाएगा आफ्टर देट नेक्ट देखते हैं खयाल उल बुलूग यानि option of poverty option of poverty में क्या है इसका means होता है कि option of poverty यानि अवैस्क में क्या कर दिया है निकाह कर दिया है यानि blue 15 years तो उसके पास क्या होता है option of poverty होता है wax था का सिद्धान जिससे क्या है क्या कर सकते हैं तो wax के पास दो अधिकार होते हैं या तो अमान करा सकते हैं marriage को या मानिता भी दे सकते हैं या अमान भी करा सकते हैं अब क्या है कि तीन type की marriage जो मैंने आपको पहले बता दी थी 0 से 7 सागीरी साथ से 15 सरीरी 15 से 18 बुलूग सरीरी में क्या होता है कि guardians क्या है marriage करवाते हैं क्योंकि वह minor है इसलिए guardians की consent होती है और या या नी marriage करवाते हैं और major बनने पर क्या है यह 15 से 18 के बीच में क्या है डाइवोर्स के लिए मांग कर सकते हैं डाइवोर्स ले सकते हैं अब क्या है इसके लिए कुछ कंडिशन है important condition है कब option of poverty की मांग कर सकते हैं तो क्या है जो मैरेज हुई है वह 15 साल से पहले हुई है और जो सन्रचक जो है निकाह का निकाह सन्रचक की द्वारा क्या है करवाया गया है after that पच्छकारों में क्या है 15 से बाद में रिलीशन्स नहीं है after that निकाह को जो अमान ने करवाया गया है पंद्रे वर्स की आयू में जो वो कब तक करवारे जाएगा? 15th अयो के बाद, अमान करवा सकते हैं. और आफटर देट, 18 yn 10 का ग्राओरीघ येर्डेटेश जो 17 से फला princess 5 अ करने 10 को 7 आयो के बाद, 18 से फला अमान करवा सकते हैं. अग कल ग drea paycheck क्या था? जो old time था Muslim law में यह दि माइनर में करवा दी गई है साधी किसके दौरा guardian को उने पिता या पिता मा है तो जो जिसे भी चाहें वो आधर male है और female है उनको क्या है डावोस लेना है तो उसके लिए उनने यह प्रूफ करना पड़ता था कि यह जो कंसेंट थी यह कपट से या फिर अवैस का लाब लेने के लिए प्रोपर्टी वगएरा मेंसे उसके लिए करवाई गई थी marriage इसका प्रूफ करना पड़ता था उसके बाद ही होने क्या मिलता था डावोस मिलता था यद अधर सन्रचक के दौरा करवाई गई थी इन दोनों के अलावा पता और पता माय के अधर में थी लेकिन मॉडरन टाइम में क्या है कि मुस्लिम विवावच्छेद 1949 के सेक्षन 2 के अकॉर्डिंग मुस्लिम महला को क्या है यह अधिकार प्राप्त हो गया है कि वो पिता या पितामेर के दौरा जो निकाह करवा दिया गया है पंदरे वर्स की आयू से पहले त मेल को पुड़ान वाला सि्द्धानत ही क्या है यह लागू है मेल पर उसे पहले रीजन को क्या करना पढ़एगा प्रूफ करना पड़एगा उसके बाद ही और दैवोच के लिए अप्लाई कर सकता है और दैवोच जिस देट से बिक्री क्या ही है हुई है ओर आया है दिक् एक पतनी को क्या है अधिकार की समापति कभ हो जाएगी पतनी के अधिकार की समापति कभ हो जाएगी इज उसे नूलेजयर्स nive के होने के बाद भी अपना तो इस क्सूदा leaked तो उसका यदकार खत्म हो जाएगा पती के अधिकार के समापती जब हो जाएगी जब उसने क्या है महर जोती उसका बुगतान कर दिया है या फिर फिजीकल रिलेसंसिप इस्टाबलेस कर ली है सबसे पहले महर क्या होती है महर की डेफिनेशन देखते हैं तो महर के डेफिनेशन अब्दुल कादर वर्सस सलीम मा बेगम वाले किसमें दी गई थी महर क्या एक धन्नासी है जो पती दौरा विवहा के प्रत्फल की रूप में दी जाती है किसे दी जाती है पत्नी को दी जात अब्दुल्लाहीम कहते हैं कि यह जो प्रत्फल है यह प्रत्फल नहीं है बलके सम्मान के रूप में दी जाती है लेडी के विल्सन कहते हैं महर पतनी दौरा शरीर के समर्पन का क्या है प्रत्फकर है इसमें सबसे जो इंपोटेंट और सबसे बैस डेफिनेशन वह अब दुल्लाहीम की यह यह क्या है यह प्रत्फपल नहीं है इस इसमान के प्रतीक में दी जाने वाली एक रासी है अब इसका कुछ तहुरा को ऑल डी चाथे दिखते जग उसे कहते थे साधिकते थे बने के प्रकार दिखते हैं कितने डाइब की हमारी महर होती है कि महर सबसे पहले देखते हैं हम रासी के आधार पर रासी के आधार पर तो टाइप की होते हैं निशित मेर यानि महर a यूसमा पुचित महर या रिवजी महर महर a मिश्ञ निश्जथ महर is specified कि डावर Auch्र ये उचित यानि प्रापर दौर अब इसमें कि जो मेजर इसे घंवाइं के समय, मैंनौ मेरे समय पहले पर समय कि मेहने के लिए उसेममाइन शुंक्त कर लेते हैं wad why radiation है कि घंवा समय मेरे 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 मिलियं जरा समय के मेरे दैने के लिए ginga है. उसक Plan कि दीए को समय के मेर मेरे कि मना फिए उचित महर में करनाए चांठी मेरें घाथ से भाटे कि कांटक्ट तायम मेरेज क्या होती थे टायम मेरेज कि उचित महरें तो बहटे कि एंड़े मेरें देवा कि गए तो यह डूर चीसे अग्यार की साधी मेरें उसके according वो महर तै की जाएगी after that दिखते हैं महर की अबदी के आधार पर तो महर की अबदी के आधार पर तो टैप की महर होती है एक prompt door होती है और एक deferred door, prompt door यानि तुरंट दे जिसे कहते हैं मुअजल, मुअजल कहते हैं जिसे एक होती है, इस्थगित इसे क्या कहते हैं deferred door यानि मुअजल जो बाद में दी जाती है, मुअजल यानि जो तुरंट दे होती है एक होती है अदत महर, अदत महर है यानि जिस महर का बुक्तान अभी नहीं किया है, मुसलिम पती ने तो क्या है कि महला क्या कर सकती है महला यह कर सकती है कि वो physical relationship से मना कर सकती है अब उसके बाद क्या है कि महर का बुक्तान नहीं हुआ है तो विद्वा क्या है वो रिनी के रूप में महर का अधिकार रिनी होती है किस से उसकी जो संपत्ती है उस संपत्ती से किस की तो उसकी death हो जाती है तो उसकी deceased person की संपत्ती वह सबस्क्सक्राइब कर नहीं हो जाता है इस मेह की जो रासिया नहीं barb अभ जो महर होति है वो तुरंट दिये है या पिर उत्तरभावी महार के इसके संबंद आदी प्रॉंप्टोर होती है, और आदी डिफर्ड होती है और आदी मू अजल होती है, इसके बाद में हम दिते हैं, कि जो महर की आवश्क्ता, क्यों पड़ी महर की आवश्क्ता है इसलिए पड़िए कर दय मे Yep 1 त्रसी जो अनेमेच सकती थी को शकती पर क्या प्रत बंद लगे और जो वह वहा है उस पर रोक लगे क्यों करें करेंगा तो महर देनी पड़ेगी और जो इस रासी में छूट देगी यानी पत्नी इस रासी को क्या कर सकती है गटा सकती है पत्नी इस रासी को गटाएगी तो इसे कहेंगे हिबाए महर पत्नी क्या कर सकता है इस रासी को क्या है बढ़ा सकता है अपनी स्वेच्छा से आफ्टर देट यह तो हमें पता ही एक सी यह में हें निकाहिए के बाद मैं तॅछ पंसो दिरहम होती है और सुन्नी में 10 दिरहम मानते हैं जievous 취 everywhere ये हन्फी वाले मानते हैं, और मलकी वाले चाय मीनिवम मानते हैं, वो 3 दिरहम की मीनिमम vendors हैं, कि निकाह होने के बाद में किसी के पास पैसे नहीं है तो क्या कहेगा कि निकाह होने के बाद में कुरान सरीफ जो है कुरान सरीफ पढ़ना सिखा दोंगा तो यह भी एक महर मानी जाएगी after that हम देखते हैं जो डायवोस है मुसलिम मेरिज में हो कैसे होगा ? क्या होगा ? पाई डेथ होजाएगा इसपाउज किसी एक की डे ठ हो गए तो ऑटोमेंटिक ही डायवोस हो जाएगा आफ्टर देट क्या है कि बाई एक्ट ऑफ पार्टी पार्टी के थ्रू डेवुस कैसे होगा तो सबसे पहले देखते हैं पती द्वारा यानि पती को यह एपसुल्यूट राइट मिला हुआ है पती ही डेवुस ले सकता है इंकंडिसंस में तो पहले क्या है तलाक तो यह तलाक है तो तलाक क्या है केवल और केवल पती को मिला हुआ है तलाक का अरबी में मतलब होता है छुटकारा पाना और जब तलाक लिया जाता है तो पतनी का उत्तराजिकार खत्म हो जाता है तलाक दूतरे के हैं तलाक उल सुन्नत और तलाक उल बिद्दत तलाक उल बि तलाक उल सुन्नत दो टैप की होते हैं तलाक अहसन का मतलब होता है सर्व स्रेष्ट इसमें क्या है कि यह चारन कर दिया जाता है तलाक का किसकी अवस्ता में बोहर की अवस्ता मैं यानी to the menstrual cycle, अवस्ता के अलाब है कि जब ये हो जाता है तो इधद्दी की इसमें अभधी ने पड़ती है, इधद्द की अभधी तीन महा की होती है, तीन महा की अभधी तक ये क्या है, irrevocable होता है यानि इसे बापस लिया जा सकता है. इसके अलाबा जो हसन है यह क्या है एक स्रेष्ट है इसमें क्या है कि एक चारण एक महीने में करेगा पती उसके बाद दूसरा चारण करेगा दूसरे महीने में बोहर की अवस्था में फिर तीसरा चारण करेगा तीसरे बोहर की अवस्था में यानि इसमें क्या है टोटल दो महीने का मिलता है टाइम इसमें कितनी का मिलेगा टाइम दो महीने का और इसमें कितनी का मिला है टाइम इसमें तीन महीने का टाइम मिला है आफ्टर देट ये क्या होगा कि दो महीने के टाइम में ही इसको क्या कर सकेगा रिवो केवल करा सकेगा अब देखते हैं हम तलाक उल बिद्दत तलाक उल बिद्दत पे क्या होता इसे हम कहते हैं तिहरा तलाग यानि एक साथ ही तलाक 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 तीन बार कहते हैं उसे कहते हैं तिहरा तलाग मुहम्मद साहब इसकी मानिता प्रदान नहीं करते हैं अभी इसे खतम कर दिया गया ह after that देखते हैं इला इला क्या होता है इला क्या है कि पती क्या है खुदा की कसम घा कि आ कि चार महिने तक मैं कोई भी रिलेशन नहीं बनांगो तो पत्नी का कोट में चली जाएगी और ये डाइवोस ले लेगी इसके बाद आता है नेक्स्ट जिहार ये भी पती को मिला हुआ है यानि पती क्या है अपनी पत्नी को मा या बेहन के रिलेशन से मान सकता है और ये मानने का एक इंटेंशन होना चाहिए और वो इंटेंशन क्या होना चाहिए वो इंटेंशन ही होना चाहिए कि वो क्या चाहता है डाइवोस चाहता है और इसका रिवोकेशन भी कर सकता है पती क्या है या तो एक महीनी रोजा रखे या साथ लोगों को बोजन कराई या फैलने किशिकेनिक boa आउन के दो मिस पहered तेड़्हे देता है किसी करें पती दे सकता आए इसकेपहर पारस पर इक सहमतियानी मूच्स है पहला है खुल्हाइ कहलो कि इसमें पतनी को ट्रक तो ऊटनी को किया है तो तो में से गको अफ्र अए देनी पड़ती है कुछ दूसरा है मुबारत में क्या है कोई भी पार्टी क्या है दोनों मुचल कंसें से ओफर कर सकते हैं तलाक के लिए और इसमें कंसीडेशन देने की कोई भी आवशकता नहीं होती है इसमें कंसीडेशन की आवशकता नहीं होती है इसके बाद क्या है पक्चकारों के कारे के द्वारा बाइदा एक्ट ओफ पार्टीज पार्टीज के एक्ट से क्या है सबसे पहले लेंट यानि फक्स यानि एडल्ट्री यानि पती जूटा आरोप लगा देगा एडल्ट्री का तो क्या है पत्नी पत्नी को क्या है वो कोट में जाएगी ये कहेगी कि इसने मुझे पर क्या है डल्ट्री का जूटा आरोफ लगाया है और वो डाईव antibiotic की ग्राउनड मांग लेगी इसके लिए क्या है कि पत्ती पर क्या है ये आरोफ जो लगाया अगया है ये साबित करना पड़ेगा महला को कि ये जूटा आरूप लगाया गया है और पती क्या होना चाहिए और साउंड माइंड होना चाहिए पती पती साउंड माइंड होना चाहिए After that Muslim विवाविचेत अधनियम 1949 के सेक्षन दो में नो आधार दे हुए और ये नो आधार केवल और केवल फीमेल को दिये हुए इन नो ग्राउंड पर केवल फीमेल क्या कर सकती है अपने अधिकारों को यूज करके डावोस की मांग कर सकती है पति का लापता होना यद पति चारवर्ण मांग कर सकती है और उसके पति की तरफ से या पति कोट में आ जाता है तो क्या है फिर वो कब यब ये डिक्री दे दी ये कोट ने चैमेने के अंदर तो ये रिवोकेशन हो जाएगा इसका आफ्टर ये बरन पुर्सन नहीं कर दे रहा है पती दो वर्स से तब भी इसकी मांग कर सकती है डायवोस की इस बेसिस पर ये पती का फाइनल पनिस्मेंट दे कब तीन वर्स से तब भी मांग कर सकती है यद उसे इंफर्टिलिटी है तो क्या है वो केस दायर कर सकती है और इसमें पती को एक साल का टायम मिलेगा प्रूफ करने के लिए आफ्टर देट उसे पागलपन है और ये पागलपन दो वर्स से है तो क्या है कि उसे क्या हो इसको भी यूज कर सकती है इसको यूज करने के लिए उसे क्या है 15 से बाद में उसकी साधी होनी चाहिए और 15 से बाद में उसकी साधी होनी चाहिए और 15 से बाद में उसकी साधी होनी चाहिए और 15 से बाद में उसकी साधी होनी चाहिए और 15 से बाद में उसकी साधी होनी चाह और कुछ अधर ग्राउंस भी हैं आफ्टर देट हम इंपूर्टेंट नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं क्लासिफिगेशन ऑफ मेरिज मेरिज का क्लासिफिगेशन क्या है बेश्ट ऑन वैलेडिटी इन मुसलिम लोग यानि मुसलिम विदी में वैदिता के आदार पर विवा थार्ड वैड मेरेज यानि सुन्ने विवा और सियाद साखा के अक्वर्डिंग दो विवा दो टाइप में बाटा गया है वैद विवा और सुन्ने विवा यानि वैलेड मेरेज और वैड मेरेज वैलेड मेरेज क्या है इसमें किसे कहते है इसमें आवाश्य जितनी भी सर् इसे हैं जर पूर्ण होती है। तो उसे वैलिड मैरीच कहते हैं। इर्रेगुलर मेरीच सिर्ली तो मैरीच केसे कहते हैं। इसमें क्या है Karma सापेची हैं। रॉइटिबette रॉइट् सिर्फ में देखा है। चमिंट या मिरीच होती है वेम गरीडवार होती है। जो एपसोल्यूट प्रोहिबिटेड रिलेशन से उनमें जैसे बिलड के हो गई मैरिज के हो गई और धत्रिय के हो गई यानि के मिलक वाले आफटर ढहलें ते हैं कि यह जो वैलेड मैरी जैस के क्या इफक्ट्स और गईามारे हिए जो लेसंति वह एक्ट applause वैलेड हो गई और जो अलावा क्या है कि जो ऑचितपूर जो ओडर्स है पती के उसे भी मानने के लिए क्या होगी उसे अबलीगेशन होगा उसे इद्धत बताने के लिए क्या बात दे होगी पत्नी इसमें एक पच्छकार दूसरे पच्छकार के क्या होंगे उत्तराजकारी होंगे डैथ हो जाती ह पच्छकारों के बीच क्या है निसिद आ सकती उत्पन होना यानि के जो बिल्ड रेसंस हैं उसके बीच में साधी नहीं हो सकती है एक से अधिक जो पत्नी होगी तो उसमें क्या होगा कि उन्हें समानता पूर्वक विवहार करेगा कौन पती ये अधिकार भी बिलता है पत्नी को क्या है? महर पराप्ट करने की अधिकारणे होती है महर ए मुसम्मा और महर ए मिसल जो ये दोनों जो मिसल हैं महर ए मुसम्मा और महर ए मिसल इन दोनों मैं से जो भी महर कम होगी वो महर दे दी जाएगी इद्दत क्या है तीन माह की चाहिमरत्वी हो या तलाक हो उसमें तीन माह की इद्दत पितानी पड़ेगी जो संतान होगी क्या है वो वैद संतान होगी और इद्धत की अबदी में यह बरंट पूसाट महला को नहीं मिलेगा किसमें इर्रेगुलर मेरेज में आफटर देट हम देखते हैं गार्जियन से गार्जियन से प्यानी संडग चकता गार्जियन करें बार्जियन यह इनुन ङंट के कअग गार्जियन पहलता है नहीं में आ अशचान को जाए गार्जियन के ंए गार्जियन को क्यों होता है अनो 10 कि अम क्या विछ जञुएंटर्च के देखभाल करें उसकी प्रो पर बैटियोट्र कि कहते हैं अब मैनर में लों के अकोर् मेरिज महर और डावस तीन केसिस में है वो लेकिन इस गार्जियन सिप एक्ट में जो इंडियन मेजर्टी एक्ट 1875 है यह लागू होगा और 18 इसमें क्या है माइनर की एज पताई गई है और जो अंडर वार्ट से एक्ट है अंडर वार्ट से वो उनकी 21 यानि यानि बलो 21 यूज जयर्ट माइनर बिलो 18 कार अब इसमें सफ गार्जिन के सरीरि उतक आप्ट से उतकिर चक्ट गवार्टे यहानल जयः तो सही व्योंने अख़ आंतनish जर्स यह व्यम्ह ट्राइब 25 शड शек यह बलों Jedriam वो कौन करवाएंगे? गार्जून करवाएंगे? उनकी कंसेंट से विबा होगा, तो जो विबाँ करवाने के लिए जो घार्जिन होगा, वो क्या है? वो मुसलिम होने चाहिए? आ चाहिए ऑच्छ b JOHN मेजर होने चाहिए? आफटर देट, क्या है, कि जो सुन्नी और सिया हैं, इन मैंसे विवाह कौन कौन करवा सकता है, तो सुन्नी पच से पिता करवा सकते हैं, पितामा करवा सकते हैं, उसके बाद भाई, सौतेला भाई, उसके बाद चाचा, उसके बाद पिता पच से, उसके बाद माता पच से, औ इन से कोई नहीं है् तो उसके बाद फेर कोट करवाए गा कि विभा को और गार्यवा को भी अप्वेंट करेगा कौन करेंगा कॉप गार्यॵा करेंगा विभा का जो सन्द्रच कोगा इसका गार्यवा है Jew उसके बाद जैसर में विभाद पिता और पिता अमा कर आते हैंburg Donc 20 द सब जो दूर के रिस्तिजार है यह तो क्या है men a college को कर देनार तो जो मिनर हैं जिसन की मेरेज्च हुई है वह बाद मेन forgiveness back camp अफटर देखते हैं सरीर क discussion 산就會 की भिषानत यानी जिस से षयानत किसा तक जनांद माता 20 से 7 वर्स के मेल की रख सकते हैं क्या कश्टडी और जो फीमेल है जब तक वंगा टेप क Snror Humon कैंडया जब तक तक कश्टडी रख सकति हैं सेफए और मलकी जो सुन्नी मैं वो दोनों ये मानते हैं कि जो मेजर है मेजर की जो एज है जब तक नहीं हो जाती तब तक मेल के लिए और फीमेल के लिए जब तक कि उसकी मेरेज नहीं हो जाती है स्या की सीया माता सो क्षिटडी एग व 20 युट पстले। इस दो साल तक की सकतरी लाई करेगी और साट साल फुर्र युटकशटडी दी cargo सर्नाए सेल पर two to two वाइग दॉना, पर 12 वाइग को सरे दना, Court Ward नीकत करेगा Gargian अब यदि माता का धर्म परवर्थन हो जाता है तो क्षटरी उसके पास रहेगी या नहीं रहेगी हाँ कषटरी उसी के पास ही रहेगी धर्म परवर्थन कर लेती है अब देखते हैं कि मदर को Gargian किश्टरी रखने का अधिकार कब नहीं होगा माता केवल कश्टडी रख सकती है लेकिन गार्जिन फादर ही रहेगा जब माता अनैतिक जीवन बिता रही है तो बच्चे की नेगलिजेंसी करती है तो मदर ने इस्ट्रेंज के साथ इस्ट्रेंजर जोहस के साथ मेरिज कर लिए तो या फिर वो से जो जो गॉजल किया जाएगा वह सेे थे दौरा फादर के बढ़ा के द्वार प्रेंट चाएगा बनल्यती एक माइनर की मेरिज करवा दी है क्या है कि जो udah इस जब तक इस ऑड जो उसकी पाँ है ज़ो क्या होगा pensa कि वो मदर के पास जासकता तो या तो मदर के पास जा सकता है या फादर के पास जा सकता है या फिर दोनों को reject कर सकता है अब यद एक condition देते हैं एक माइनर है और वो हस्वेंट है और उसके साधी हो गई है बी से और सी और डी उसके बच्चे हैं तो इस केसमें जो ए है वो गार्जयन होगा अपनी फोर चिल्टन का भी गार्जियन होगा आफटर देट हम देखते हैं संपत्ति के संदग अब जो संपत्ति की संदग चक हैं उसमें तीन टाइब के दिये हुए हैं सबसे पहले जो कानूनी या फिर विधे या फिर नयसरगेक जो यह कहते हैं कानून के द्वारा जो पॉइंट कर दे जाते हैं जो अप्वांट किये गए हैं तो यह चल संपत्ति के लिए अचल संपत्ति के लिए अप्वांट किये जाते हैं चल संपत्ति यानि इम्मुवेवल प्रोपर्टी अचल संपत्ति यानि मुवेवल प्रोपर्टी अब जो चल संपत्ति के लिए जो निउक्त कि जाएंगे या तो पहले पिता के वसियत नामे में करते जाएंगे या पिता के पहले पिता होंगे फिर पिता के वसियत नामे के द्वारा निक्त किये जाएंगे या फिर पितामा या फिर पितामा के वसियत नामे के द्वारा निक्त किये जाएंगे अब यह जो निक्त किये ज प्रपर्टी को अब देखते हैं कि यह जो वसीयत के संद्चक हैं क्या यह विवा करा सकते हैं तो जो गार्जेन अपॉंट किये गई यह अपॉंट गार्जें नहीं करा सकते हैं लेकिन एक जो फदर हैं उसने अपना जो रेलीजन है वो क्या कर लिया है, चैंज कर लिया ए तो क्या वो विबाँ का संन चहक होगा, पिता या पितामा के द्वारायर्ध मदर को क्या है अपॉइंट कर दिया गया है विल में अपॉइंट कर दिया गया है एजा गार्जियन तो वो बोड़ी की गार्जियन होगी और यह नॉर्मली भी अपॉइंट कर दिया गया है विल में तो या तो मदर या चाचा यह दोनों में से एक क्या है लीगल गार्जियन होंगे फ्र भाइके देकते है नियायाले के द्वारा नियॉक्त-रडरजीन नियॉक्त-रडर्जीन कीये जाते हैं इसे हैं मंट्निक्सर deputy होता है यह लिए जली की द्वारा ही किया जाता है worship को फिनारे के म क्या 있다고 चुकरake देद्य handicap? अब यह जो गार्जियन है इन गार्जियन को कब हटाया जा सकता है तो यह गार्जियन है यह अपने जो अधिकारें उनका दुर्प्योग करें अपने जो कर्तबें उनका पालन नहीं करें देख रेक जो केयर है उसमें क्या करें उपेच्छा करें नेकलेजेंसी करें यद इन तब भी यह हटा दिये जाएंगे गार्जियन आफ्टर देट हम नेच्ट टॉपिक दितते हैं इंपोटेंट टॉपिक है हमारा हिब्बा हिब्बा यानि गिफ्ट हिब्बा को दान भी कहते हैं अब इसकी जो डेफिनिशन है वो हेदया के दौरा बहुत ही अच्छी डेफिनिशन दी हुई है इसमें क्या है कि एक व्यक्ति के दौरा दूसरे व्यक्ति को सबसे पहले तुरंत बिना किसी विन में यानि without any exchange बिना एबज यानि विदाउट कंसिडरेशन बिना सर्थ यानि विदाउट कंटीशन संपत्तिगा क्या किया जाता है अंत्रण यानि के एक्षेंज और प्रोपड़ी की जाती है और जिसे दूसरा क्या कर ले स्विकार कर ले खुद या उसकी तरब से कोई भी अपॉइंटी स जहते हैं यह किस के द्वारा यह मुल्ला के द्वारा है हिबा दो प्रकार से किया जाता है एक जीवित दिसाम हिबा और वसियत द्वारा जीवित दिसाम हिबा किया जाता है तो यह संपूर हिबा भी किया जा सकता है किसमें जीवित दिसाम है और यह वसियत के द्वारा किय उसी जो किया जा रहा है वो जरूर ही नहीं है कि वो मुस्लिम होना चाहिए यह गैर मुस्लिम को भी किया जा सकता है अफ्टर देखते हैं, इसकी में प्रेंट थे हैं तो पहले विदाउट एक्षेंज होना चाहिए धीड़ा, कोई कंसीड़रेशन निया होनी चाहिए, विदाउट कंडिशन होना चाहिए, और क्या है में चीज, पाशेशन और प्रॉपरिटी होना चाहिए, वो ट्रांस्फर ह गुग से लुधा और ट्रांसपर अंतन स्पारी चल में προेक्ठी पीनल प्रोपर्टि प्रोपर्डा के अंतन से लुगर सिंद करणीन works, कुछ ग्रफ मन है कि य Sounds जिसके पास अजकार है किसी संपत्ती का नाम है उसके टाइटल में है तो क्या वो हिबा कर सकती है तो हाँ वो हिबा कर सकती है अब क्या जो कस्टम वो मैंने है यानि जो परदा रखने वाली वो मैंने क्या वो हिबा कर सकती है हाँ वो परदा रखने वाली और भी हिबा कर सकती है क्या कोई व्यक्ति जो bank corrupt हो गया वो hibba कर सकता है हाँ वो विक्ति भी hibrba कर सकता है यद उसका दोका देने का बहुतकल अम जड़र फो After that हम देखते हैं हिवा की वस्तू क्या होगी तो हिवा की जो वस्तू होगी वो movable property हो सकती है movable property हो सकती है जिसका क्या है जो tитуl है उसे क्या है? ट्रांसफर किया जा सकता है. ऐसी प्रोपर्टी होनी चाहिए. फ्यूचर प्रोपर्टी का हिबा नहीं किया जा सकता है. आफ्टर देखते हैं हिबा की जो विसे वस्तो है, उसकी जो सीमा है, लिमिट्स क्या होंगी? तो पहला काय और दूसरा फ्लूग, यानि इसे अरिया भी कहते हैं और यूज, यूज की बेसिस पर. तो पहले देखते है काय, काय यानि कि जिस पर कपजा है, जिस पर उसने स्वामित पिस्तापित किया हुआ, उसे क्या कर देगा? वो ट्रांसफर कर देगा. और जो कपजा है, यह जब तक रहेगा, काय में, जब तक कि वो खुद जीवित है, उसके बाद में, उसके मरने के बाद वो ट्रांसफर हो जाएगा. जबकि फलूग में क्या है, कि उसका जो फायदा है, केवल और केवल अपने फायदे को ट्रांसफर कर रहा है, और ओनर से ट्रांसफर नहीं कर रहा है काई में क्या कर रहा है ओनर से यानि स्वामित जो है इस स्वामित को ट्रांसफर कर रहा है और अपने लिए जब तक रख रहा है जब तक वो जीवित है फॉलो भोग रख रहा है यानि अपने लिए और ओनर से पह उसे ट्रांसफर कर रहा है काई म कि आव भी तीन को जूंट से कर दिया तो जो डी है यह उत्तराद कार्ज नहीं कर सकता क्षाएं कि आपएड के सिंआ हुगा प्रपोरा होगा है मैं चाहिए एक पूरा तो सब्से पहले प्रपोजल होगा प्रपोजल में क्या है गोष्णा था कैसी होगी स्वतंत्र रूप से गोशना होगी acceptance यानि कि डोनी के द्वारा जो डोनी अधाता है उसके द्वारा accept किया जाए जो हिपाद दिया गया है वो उसके बाद जो possession है उस possession का transfer होना चाहिए at once तुरंती possession का transfer होना चाहिए after that हम देखते हैं कि j Inkati जो कौनसी संपत्ति है जिसका transfer किया जा Σकता है तो पहली movable property sell fact yagney мы盃 जो कफजा है वोúsica transfer होना चेहाई तैटल हो transfer होना चेहाई या نے धंका bon भी किया जा सकता है actualsham réponse oriented Ime Kit a प्रोपर्टी है तो क्या है इस केस में बाकी इस हिब्बा में क्या है जो गिफ्ट तिया जाएगा इसमें ट्रांस्फर की आवश्कता नहीं होगी पती और पत्री दोनों को दोनों किसी एक तुसरी को क्या दर देदे जमीदार के गाउं. क्लिवा मुसा का सिद्ध नाधाð बाग कि भीड़ां कर्देसी प्रताती जैसे कि गाउं संप्ति या तो पहले से यूजकमि-दार अफ्टर डेट मुसा का सिद्धात . मुसा एक अर्भी सब्द मुसा अर्भी सब्द है अब सुर्ण का मतलब होता है किसी की जो संपत्ति है उसका अविभाजित भाग जो होता है उसे कहते है हम मुसा इस अविभाजित भाग का क्या होगा हिबा नहीं होता है और यद हिबा होगा भी तो हमेशा क्या होगा इस अविभाजित संपत्ति का टोटल का हिबा होगा वही हिबा मानने होगा यह मुशा के प्रकार में पहला है विवाज संपत्ती उसमें आफटर देट जो विवाज संपत्ती है इस विवाज संपत्ती में जो हिबा होगा यह क्या होगा यह अन्यमें थिवा होगा विवाज संपत्ती का और यह वैलेड जब करना है तो इसके लिए ज अब कुछ एक्सेप्क्टन है कि इन केस्समें प्रोपटी क्याpower भीभाज है तो विभाजन नहीं किया है तो भी क्या भास्ट मानने होगा यानि एक उत्तरादकारी है और दूसरे उत्तरादकारी के पच्छ में कर दिया जाता है यानि वह अधी प्रोपर्टी उसने और ते दी तो क्या हो गया उसी की पच्छ में हो गया तो यहां विभाजन की जरूर नहीं है तो भी यह मानने होगा जमीदार या तालुका के इससे का हिबा करे कोई पहले कोई जम आई दी बिया क्या दी इत्ही चुछ से उनके पास सेर हूं more जो रिभादेयख जया जिसी इक में की बडे अ के बड़े जासी एं बड़े या जाकी में कई प्रौपर्टी कि आपार्टमेंट में कि आपार्टमेंट में कई य९ह उत्या है व्याई जो कि आन जुए MI विभाज जी जो प्रोपटी है उसका भी विभाजन करने की आउश्चिता नहीं होती है सत्का में वस्तू के लाप के लिए सत्का किया जाता है यानि कि उसका विभाजन नहीं करेंगे विभाजन कर देंगे तो क्या उसके मूल में कमी हो जाएगी या वो वस्तू बिकार हो ज जाता है अब देखते हैं हिबा का प्रतिसहरण यानि कि रद कर रुत कर सकते हैं अब यह जो होना चाहिए स्वतंच सहमति से होना चाहिए को जो निया कि च ports कर दिया भाम आज जो उसे क्या मैंके एगार्म ऑठफ देग अथिसी के वह इसे क्ट अ कर से काम है इसके 5 wert gef garant 2015 वाई टो call क्लेश ए खिIfa पर अक्रून इन वेकरा है। फारम में फिसरुच है के इसारिया जो सियासी हैं और सुन्नी से क्या हैं से आफ़ई यह दोनों क्या मानते हैं कि गोश्णामात्र करने से ही इसका क्या हो जाएगा रिवोकिशन हो जाएगा अब कुछ कंडिसंस देखते हैं तो कपजा देने से पूर कपजा जब दिया नहीं है तो जो दाता है जो दोनर है उसके पास फुल पावर होती है कि he wait कर सकता है क्योंकि हिबा के लिए k्या transfer of possession होता है तह तो दिया ही नहीं है कंपजा transfer हूँ नहीं allora तो क्या अधिकार है वो क्या कर सकता है उसे रिवोक कर सकता है कंपजा देने के पष्चाथ नाया लै कि थ्रू ही हो सकता है, क्या हो सकता है, रिवोकेशन, अब इसके कुछ अपबाद है, कि कोट भी रिवोक नहीं करा पाएगा, यद ये कंडीशन है, जैसे कि दाता, यानि डोनर और डोनी दोनों की डेथ हो गई है, तो हिबबा को क्या नहीं किया जा सकता, रिवोक नहीं करवाया जा सकता है, और दाता और अदाता, इन ये क्या है, ये किस में आते हैं, प्रोहिबिटेट रिलेशन्स में आते हैं, तो एक बार इनोंने प्रोहिबिटेट रिलेशन्स में जो पजैसन को दे दिया, तो फिर यह वापस नहीं ले सकते हैं पती के पती द्वारा पत्नी को कोई पजोस्यन दे दिया तो उसके बाद फिर वो रिवोग नहीं करवा सकते हैं संपत्ति के मूल में यानि जो प्रॉपर्टी है प्रॉपर्टी के मूल में क्या कर दे हो गया है जो प्रॉपर्टी दी थी इभा में उसमें क्या चेंज हो गया है प्रॉपर्टी बढ़ गया है उसके मूल में ब्रद्धी हो गया तो भी नहीं करवा सकते हैं क्या रिवोग य तो आप उस जमीन का रिवोक नहीं करवा सकते हैं, क्यांकि वो जमीन तो उसने बेश दिया गया है, जो गरीवों के लिए दान दे दिया गया है, उसको भी रिवोक नहीं करवा सकते हैं, या फिर बदले में कुछ ले लिया है, तो भी उसे रिवोक नहीं करवा सकते हैं, आफ हिबा बिल एबज, हिबा बसरतुल एबज, यह क्या है कि एक तरह से सारे हिबा के टाइप ही है, लेकिन फिर भी इन में डिफ्रेंस देखते हैं, जब एक व्यक्ति दोरा दूसरी व्यक्ति को जो संपत्ति का अंतरण किया जाता है, वो बिना सर्त के, बिना विन में, का अंतरण के किया जाता है और तुरंत किया जाता है, अर liberal का जाता है, यह जे हैता है, have you ever ehde, कोई बी धिसना नहीं है, कोई भी स्फ्ुली फिर अंतरण किया जाता है और विदाव थार्स में, इसे क्या कहेंगे? आप दिखते हैं हिब बिल एंबज में क्या है कि प्रत्थिकर के बद्ले दान दे दे जाता है, निकिसी ने कोई पहले काम किया और उसके बदले उसने कोई कंडिशन नहीं रखी थी. without condition काम किया हमारे यहां और उसकी बदले हमने क्या है उसे हिबा कर दिया यानि कोई जगह थी उस जगह का हिबा कर दिया उसे तो इसे कहते है हम हिबा बिल एबज यानि काम के बदले में हमने हिबा दे दिया उसे अब क्या है हिबा बसरतोल एबज हिबा बसरतोल एबज मतलब हमने उसके सामने यह सर्त रग दी कि तु यह काम करेगा तो उसके बदले में हम तुझे क्या कर देंगे यह हिबा कर देंगे इस सीज का तो इसे कहते है हिबाबा सर्तुल जैसे यह दाता था इस दाता ने कहा, कि जवी तो यह शी पुत्री से यह व्याँ करेगा, तो मैं तुझे यह इस चीज को प्रोपटी को दे दूगा, तो यह B क्या था यह अधाता भी से कहा, तो यह हिबा क्या होगा हिबाबा सर्तुल एभज होगा सर्त का पालन करने पर हिबा प्रित्फल की रूप में मिलेगा उसे अब इनका अंतर देखते हैं संपत्ती का जो स्वामत्त वह जो ट्रांसफर किया जा रहा था बिदाउट कंसीड्रेशन किया जा रहा था यहां क्या ह यह क्या है कर देघ्ट्रांसवर किया जा रहा है उसके बदलिस सम्पत्ती का सवामत्त को जो है जो हो टैकल जो है इसको आफटर देट यह दिख ग्लतल रहे हैं कॉग्या का जूपर्दान है वह च्या है एप्शोल्यूत है यह एड्यूकर्ण दिख गवालम अगरत ट्रां इस नहीं होना क्या है , अब यह जो जो se tests सिर्थ पूरा करतीया है। मुशा का हिबा का सिद्धानित है। यहाँには hatten defence मुशा कि हिबा के लिदानतों ह Stauna करते हैं क्योंकि उसने काम किया है और कोई भी सर्थ नहीं रखी ती इसलिए और मुसा का जो हिबाय है वो यहां अमान वहाइब क्योंकि यहां सर्थ रख ती गई थी अफ्टर धपवाद के सिवाय जो हिबा होते हैं वो क्या होते हैं कुछ exception के अलावा हो रिवो केवल होते हैं या उनका प्रति सहरंड कर दीया और यहीं क्या है और यह क्या है जब तक उसने condition नहीं मानी, चर्श क्यों हो कि ने स्मभन हमो सब्क्राइब की पाइब जैसा हम लंग अ जब तक सब्सक्राहें, सब्सक्रारों फजभव ए रहला है सब्सक्राहें गाते हुरीजिऊ भील यू फॉल हो raci tymdeQué कर द ए ज्जब को इस एक सब्सक्राइब or not फाजिएसण का ट्रांस्वर करना क्या नैसे सरी है यह यह रिवोक के वल होता है मुशा का सिद्ध EMPT fällt क्या है और यह मुचा का सिद्धान च्छ र्क्रषार क्या रिव's में सब्च्वर कर सकते हैं किसमें सब्कॉम और हिबा में नहीं कर सकते हैं लास्ट और इंपोटेंड टॉपिक दिखते हैं इसमें हम वसीयत संबंधी नियम यानि Will Related Law तो Will Related Law में हम देखते हैं Will क्या होता है यानि किसी व्यक्ति के द्वारा अपनी संपत्ति को दूसरे व्यक्ति को दे दी जाती है ठीक है और यह जो संपत्ति मिलती कवें यह वसीयत करता कि जब डैथ हो जाती है उसके बाद मिलती है अब मुसल्मान व्यक्ति के द्वारा जो विल है वसीयत है यह अधिकार होता है कि हर मुसल्मान व्यक्ति को क्या करनी चाहिए वसीयत करनी चाहिए अब देते हैं इसकी प्रकृति क्या होती है वश्यत की वश्यत का नेचर क्या होता है और मीनिंग क्या वश्यत यानि वश्यत की क्या है ट्रांसफर होने चाहिए उसमें क्या ट्रांसफर होना चाहिए किसका प्रॉपर्टी का और यह काबो का डैथ के बाद में, जिसने वसीयत की है, और यह किसमें लिखा हुआ है, प्रकरती इसकी किसमें दिए हुआ है, फत्वा ए आलम गिरी बुक है, इसमें दी हुई है, किसकी प्रकरती वसीयत की प्रकरती, उसके बाद वसीयत के जो कानून का उद्भब, यानि ओ को झाहिए वसीयत करनी चाहिए है अभ साधद इल्ब अभी नकाष से मौमब साथ आगें और इनौने का उस्ऺंव किन्हों नहीं किम्ण कर पर काई अर्मृम्शिज्र को खिने शीयत कर सकती लोग किसी को भी कर सकते हो, इस टेंजर को भी कर सकते हो, जरूरी नहीं है कि वो मुसलिमी हो, गहर मुसलिम को भी ये की जा सकती है वसियत, लेकिन वन बाई थार्ड, कोई अपचा डिकता, आपे चित्ता नहीं है, यानि कि जो नैसेसिटियों क्या होनी चाहिए, वो जो है, वो मेजर साउंड होना चाहिए, मेजर होना चाहिए, साउंड मैंड होना चाहिए और ये जो हिबा ही है, गोसला मातर से भी की जा सकती है, अफटर टा siellä ? ये जो हिबा है , ये रिटें या फिर ओरल, तो रिटें और ओरल दौनोंव टैप की हो सकती है, और सबूत का जो भार क्क 58 कोच्छआ हुगा सभरा उसे प्रूफ करना पड़ेगा कि जो यह निवधा की गई थी मौकिक यह जो मौकिता के की घए थी यह एक हिए जब आफ्टर ब्याद के गें इस चfind होते हैं। है यह जो एक होती है है तेन में यह जो बशलती है तुप में रिट्रल भी सकते हैं अब्डूलम्त्रान खान बनामं मुर्थजा खान केस में यह कहा गया जी जको प्रसारब ये रिट्रल भी सकती है रिट्रल भी आपने होने हैं छोट्रोड्स में होनी जाहिए वसीद ul aftar that अब देखते हैं ये जो वसियत है इसकी कुछ requirements होती है valid requirements होते हैं वह valid requirements किया है तो पहली है वसियत करता कि क्या होनी चाहिए सच्छम्ता होनी चैए compatibility तो क्या होगी compatibility तो वो वसियत करता है यो soundained होना चाहिए Muslim होना चाहिए Major होना चाहिए Indian majority 1875 के according एबब 18 years, और यद वार्ड हमेर तो एबब 21 years होणा चाहिए, आप इसमें कुछ छीज देखते हैं, जैसे कि यदे, अंसाउंड माइन का कुई व्यक्ति है, उसने क्या है, वसियत कर दिया कर दिया, और वसियत करने के बाद वह साउंड माइन होने के बाद, क्या है कि उसे क्या करेगा रेटिफाई करने के लिए कह रहा है कि मैं इसे रेटिफाई कर दूँ तो फिर वो रेटिफाई नहीं कर सकता है यद minor ने कोई वसयत कर दी है और major होने के बाद वो क्यता है कि मैं इसे ratify कर दूं तो ratify कर सकता है, हां उससे ratify कर सकता है valid करवा सकता है किसे वसयत को लेकिन अंसाउंड mind वाला व्यक्ती sound band होने के बाद उससे valid नहीं करवा सकता है after that हम देखते हैं यह sound band जो इन दोनों कंडिसनों में नहीं करवा सकता है। चाहें वो time हो, period हो या फिर वो इसकी death हो। यदो death के पहले sound band सा death के time unsound band है, तो अभी उसकी जो वसियत है वो क्या हो जाएगी? इन्वैलिड हो जाएगी। After that हम देखते हैं जो suicide करने वाला व्यक्ति है। उसके दोरा जो वसिएत है वसिएत कि जाती है तो क्या मानने होगी वसिएत यह सुनी समप्रदाय के according है। Sia Samprtaय के according ये sought suicide का attempt किया है। और attempt करने के बाद वो बच गया और उसके वाद उसने वसियत किया तो यह वसिएत क्या सिया के according लेकिन उसकी death हो जानी जाहिए उस में अब वसीयत गिराही की सच्छम्ता देखते हैं जो वसीयत गिराही जिसके नाम वसीयत की गई है उसकी क्या ability होनी चाहिए तो यह क्या कोई भी व्यत्ति ऐसा व्यत्ति होना चाहिए जैसे ओ क्या टाइटल लेने में सच्छम है की उपस्थिती होनी चाहिए जब वसीयत हो रही है अब सिया के एकोडिंग जो वसी म्रत्यू के टाइम उसका प्रजेंट होना नैसे सरी है जब एक्सक्यूशन होगा उसका विल का एक्सक्यूशन होगा उस टाइम उसका प्रजेंट होना नैसे सरी है वसीयत कि रहाएगा और सुनी के एकोर्डिंग जब वसीयत का जो टायम में जिस टायम वसीयत हो रही है उस टायम उपस्तित होना आवश्यक है After that दिखते हैं दान की विशय वस्तु का मानने होना जो वसीयत है जो वसियत की गई तो वसियत में क्या होगा कि जो टाइटल है और ओनर सिपह उसको ट्रांसफर किया जाएगा और यह जो ट्रांसफर करना है बहुत आवशक है जब तक यह ट्रांसफर नहीं होगा टाइटल और ओनर सिपह तब तक वह अस्तुत में नहीं होगी और उसके रिय की बनाई जा सकती है अपनी बनाई बनाई जा सकती है अपनी बनाई बनाई बी के लिए कि मेरी जो संपत्तिय वी को मिल जाएगी लेकिन एक बनने से पहले भी मर गया तो A ने फिर एक और बिल बना रखी थी उसी में कि B की एद मर जाता है तो B के मरने के बाद मेरी यह जो बिल है यह ट्रांसफर हो जाएगी सीखो तो इसे कहते है कि रखी यह काम करता है तो इसे यह चीज मिल जाएगी यह बिल बैलेड नहीं होगी कंडिशन से जो रिलेटेड बैलेड होगी कंडिशन से रिलेटेड बैलेड होगी after that हम देखते हैं जो काय है और follow book है काय में जो use होता है वो किस चीज के लिए use होता है काय किस के लिए use करते हैं बहुतिक चीज़ों के लिए तो इसमें क्या है जो हमारी will होगी वो क्या होगी valid होगी follow book में क्या है हम लाब के लिए करते हैं वह लाग कोई तो हम ट्रांसफर करते हैं तो इसमें जो विल होगी हमारी विल इन बैलिड होगी हमारी विल after that हम देखते हैं कि ये जो हमारी will है उसका हम देखते हैं जो time period है ये time period के भीतर है या क्या है सीमा के भीतर तो इसमें पहला है हमारा वसियत दार व्यक्तियों के संबंद में यानि उत्तरादिकारियों के संबंद में यानि जो उत्तरादकारी नॉर्मल कहते हैं कि जो वसीयत है वो उत्तरादकारियों के लिए नहीं की जानी चाहिए यद की भी जाती है तो सुननी कहते हैं कि यद एक चार उत्तरादकारी हैं तो एक के पच्छ में की जाएगी तो अन्नी की सहमती लेनी होगी और ये सैमती कब ली जाएगी? मुर्ती के बाद ली जाएगी, जब विल्का एक्स्कियूस वनोगा, विल्कों खोला जाएगा सियावाले कहते हैं, एक तिहाई का वसीयत की जाती है, तो एक तिहाई की वसीयत के लिए अनुमती की आवश्क्ता नहीं होगी और यद अनुमती की आवशिक्ता है भी तो जीवन का अलमा या मृत्यू के समय बेक बाद सहमती ले सकते हैं लेकिन सुननी में मृत्यू के बाद ही सहमती लेनी होगी संपत्ती के संबन में ये भी है कोई भी मुसल्मान क्या है कर सकता है वशियत कर सकता है, एक बटा तीन से ज़्यादा की वशियत नहीं कर सकता है, कोई भी वारिस नहीं है, तब संपूर्ण वशियत कर सकता है, वैसे नॉर्मली एक बटा तीन से ज़्यादा वशियत नहीं कर सकता है, आफ्टर देट यह एक तीन भाई है और तीन भाई में एक भाई के नाम क्या कर दी गई है वसियत कर दी गई है तो दो भाईयों को क्या सहमती देनी होगी तभी एक भाई को एक तहाई जो वसियत की गई है वो वसियत मिलेगी एक भाई सहमती दे देता है एक भाई सहमती नही तो ये जो सहमती देगा यानि उसी केस्टे से कटेगी अफटर देट दिवालाया उत्तरादिकारी की सहमती भी लेनी होगी को क्या इसी प्रॉपर्टी मिल देगा वाद oni नहीं रहेगा एक की सहमती दी तो बाद में वापस नहीं ले सकता हूँ यद एक ने सहमती दे दी अपनी तो वो सहमती को बाद में वापस नहीं ले पाएगा वसियत करता के जीवन काल में यह जिसने वसियत कर रहा है वो और उसके लाइफ टाइम के अंदर ही अंदर क्या हो जाती है जिसके लिए वसियत के उसकी मृत्ति हो जाती है तो सुन्नी के एक्वर्डिंग वो विल क्या हो जाएगी इन्वैलिड हो जाएगी लेकिन सिया के एक सुन्नी के recording ॐ एक चीज और देखते हैं जो विल करता है Chill ज ton कर रहा है और जिसके लिये कर रहा है वो उस भी करने वा ले वो क्या कर देता है Fire कर देता है तो यो यह जो Death की गई है यह With intension की गई है extension से अत्या की गई है इत्या, विल करता की, या फिर बिदाउट इंटेंशन की हो तो क्या है, कैंसल हो जाएगी, वसीयत करता की मिरत्यु सेयद, जो अन्बोर्न चाइल्ड है, उसके लिए या कोई वसीयत की जाती है, तो सुननी के अकोर्डिंग, जो अन्बोर्न चाइल्ड नहीं हुआ है, अब कि जो बोन हो गा उसका जो जन्म है ऊव शह महीने के अंदर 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 हो जाना चाहिए विलकी डे subscribing apt से और 59 सी एक डिंग जो वसियत करता है जिसकी डैत हो जाई है यह सङ palp आवश्यक है यद ए ने बी की क्या किया है वी के नाम क्या किया है बिल की है और ये दोनों के दोनों एक ही टैम पे इनकी डैथ हो जाती है तो वो विल मानने नहीं होगी खेरात के लिए भी क्या है बिल की जा सकती है बसियत की जा सकती है religious work के लिए लेकर ये किवल Muslim religious work के लिए ही will की चाह सकती है इसी के साथ हमारा Muslim lawyer complete हो गया मैंने सारे important topic cover करने की कोशिस की यद कोई भी आपकी इन से related query हो topic से तो आप मुझे comment section में फूच सकते हैं मैं उसका reply दोगा यद वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like कीजिए share कीजिए और channel को subscribe कीजिए जै हिन जै भारत